दोस्तों अभी मैं atmosphere tower के पास में ख़रा हूँ जो की कुलकता के science city के पास में होता है और science city कुलकता के JBS Avenue में परता है तो मैं atmosphere building के आसपास के थोरा area दिखा देता हूँ और फिर उस tower में entry करूँगा और उस tower के कुछ फिलेट से दिखाऊँगा यह जो आप देख रहे हैं यही एटमस्पेर बिल्डिंग है तो इस बिल्डिंग के छत पर चरके साइंस सिटी मुजियूम पार्क का भी सीन दिखाऊंगा उपर से साइंस सिटी मुजियूम का सीन कैसा लगता है यह फलाय ओभर बिरीज है रूबी से आया है और यहाँ पर चार नमर पार्क सरकस रूबी और स्वाट लेक का क्रोशिंग पॉइंट है यहाँ पर तो फलाय ओभर बिरीज बना मेन रोड था उससे में नीचे उतर चुका हूँ और यह आप देख पा रहे हैं नीचे बास से स्टेंड भी है और इसके जस्ट बगल में ही इटमस्पेर बिल्डिंग है और यह आप देख पा रहे हैं बिरीज के नीचे से रास्ता है उस तरफ जाने का और उस तरफ मार्केट भी है यह उस बिल्डिंग के पास का फुट पाथ है और यह में गेट है अब इसमें मैं एंट्री करता हूँ और लिफ्ट से होते हुए सब से उपर के मंजिल तक जाता हूँ यहाँ पर थोड़ा केमरा घुमा कर चारु तरफ का लोकेशन दिखा देता हूँ तो दोस्तों आप बिल्डिंग के बाहर का नजारा तो दिखी लिया है अब अंदर जाता हूँ और अंदर का नजारा फ्लेट से बगएरा दिखाऊंगा और फिर उपर छत से नीचे का नजारा और साइंसे सीटी दिखाऊंगा यहां पर कार पारकिंग होते हैं और इस से आगे में तीन नमर टावर में चलता हूँ झालता हूँ 38 फलोर में चलता हूँ 39 फलोर में में चलता हूँ यह सेकुरिटी हैं लिफ्ट में तो दोस्तों लिफ्ट से उतर चुका है और यह आप देख पा रहे होंगे 38 फ्लोर है और इसमें कंस्ट्रेक्शन वर्क चल रहा है यह सब सोलर पैनल्स लगे हुए है लेक्ट्वी सीटी प्राप्त करने के लिए और नीचे आप देख पा रहे हैं वह साइंस सिटी म्यूजियम पार्क है साइंस सिटी म्यूजियम पार्क का दिरिस अच्छे से देख लिजिए वह जो ट्रेन के जर्शा चलते हुए दिखाई दे रहा है वह बास्तर में ट्रेन नहीं है और वह जमीन में नहीं चल रहा है यह उपर में रसी बंदे हुए हैं उस पर सरक रहा है रहा है थैंक्स पूर वाचिंग